हाई वेलकम टू एडिएफ इस्टूडियो आज हम डिसकस करने वाले हैं गिफ्ट शोरोम इंटीरियर डिजाइन के बारे में जो की डिजाइन की गई हैं 35 फीड बाई 35 फीड के एरिया में चलिए इसका इंटीर एंड एक्स्टीर व्यू देख लेते हैं यहें इसका फ्रेंट है इसके फ्रेंट का डिजाइन आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमें इसकी एंट्री मिल जाती है एंट्री करते ही डिस्प्ले केबिनेट मिल जाती है इसका डिजाइन आप यहाँ पर देख सकते है इसमें हमें डिफ्रेंट टाइप की डिस्प्ले मिल जाती है यह है शेल्फ डिस्प्ले है जिसकी बैक साइड ओपन रखी गई है सभी डिस्पले को MDS में डिजाइन किया गया है सभी डिस्पले पर वाइट डिको किया गया है एंड यहाँ पर हमें mirror डिजाइन मिल जाता है जैसे कि सभी डिस्पले की shape एंड sizes आप यहाँ पर देख सकते है डिफ्रेंट आइटम के लिए डिफ्रेंट साइजिस रखे गए है फरेंट टफंड ग्लास के सामने पॉर्ट डिस्प्ले मिल जाती है और यहां पर कर्व में डिस्प्ले डिजाइन की गई है यह 35 feet by 35 feet का structure है जिसको column फिरी रखा गया है और इसके flooring में black marble finish epoxy flooring की गई है और यहां पर हमें इसका billing counter मिल जाता है इसके back wall पर wallpaper का design किया गया है और अधर wall पर wallpaper के साथ blue paint मिल जाता है रखा गया है जिस पर हमें focus element के लिए focus light मिल जाती है और अवर ओल लाइटिंग के लिए panel light मिल जाती है जैसे कि आप इसका complete view यहां पर देख सकते हैं तो आपको यह gift shop interior design कैसा लगा हमें comment करके जुरूर बताईएगा और वीडियो को like channel को subscribe कर लिजेगा अगर आप भी अपने showroom का interior design कराना चाहते हैं तो हमें इस number पर contact कर सकते हैं Thank you चलिए इसके different views देख लेते हैं खाल सकते हैं अजया झाल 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 थेख रेख झाल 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 प्राइगे साव्ड़राई लार, लार वार को तो लार को भी बार को आना, भार को वह से नहीं है, को बार को वहा नहीं है?